नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Tax Mantra. और इस शो में हम बात करते हैं टैक्स से जुड़ी छोटी-छोटी बारीकियों के बारे में, जिससे कि आपका टैक्स बचाने में हम आपकी मदद कर सके और जिसके आप टैक्स प्लानिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से कर, आ, कर सके। हर शनिवार हम आपके लिए एक नया और इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आते हैं। हमारे साथ एक्सपर्ट भी शामिल होते हैं जो कि आसान भाषा में आपको टैक्स से जुड़ी छोटी-छोटी बारीकियां समझाने में मदद भी करते हैं। तो चलिए शो की शुरुआत करते हैं और अगर ऐसे में आपके भी कुछ सवाल हैं तो वो आप हमसे पूछिए। सवाल पूछने का तरीका बेहद ही आसान है। आप हमें आ, फ़ोन कर सकते हैं, अपने सवाल व्हाट्सएप करिए या फिर ईमेल कर सकते हैं अपने सवाल को। हम सोशल मीडिया हैंडल पर भी मौजूद हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के जरिए भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं और मेल आईडी भी लगातार आपकी स्क्रीन पर फ्लैश होती रहेगी, उसके जरिए भी आप हमें संपर्क कीजिए। चलिए आज शो की शुरुआत करते हैं और आज का टॉपिक है LLP. अब LLP मतलब Limited Liability Partnership. अब आप सोच रहे होंगे कि टैक्स के शो में अचानक से हम कंपनियों के बारे में क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि अब धीरे-धीरे भारत जिस तरीके से आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ रहा है, सरकार का, हमारे प्रधानमंत्री का फोकस उस तरफ है, तो अब ज़्यादा से ज़्यादा जो युवा वर्ग हैं वो इस तरफ आ रहे हैं और नए-नए स्टार्टअप, नए-नए आइडियाज़ से अपना व्यवसाय शुरू कर रहे हैं। तो ऐसे में हम भी आपकी मदद करेंगे ये समझाने में कि अगर आप किसी व्यवसाय में घुस रहे हैं, एंट्री ले रहे हैं, तो फिर क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, किस तरीके से आप जो अपनी कंपनी है वो शुरू कर सकते हैं, बना सकते हैं, उसमें टैक्स के फ़ायदे क्या होंगे। वैसे तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, काफ़ी वास्ट टॉपिक है, लेकिन इसमें हमने एक पॉइंट उठाने की कोशिश की और वो है LLP यानी कि Limited Liability Partnership. इसके ज़रिए, इसके अंतर्गत काफ़ी सारे स्टार्टअप, काफ़ी सारी एमएसएमईज हैं जो कि इसके ज़रिए अपनी कंपनी शुरू कर सकती हैं, इनकॉर्पोरेट कर सकती हैं और इससे जुड़े टैक्स के फ़ायदे क्या हो सकते हैं ये भी आज हम आपको बताने में मदद करेंगे। क्योंकि अब देश की कंपनियों में रजिस्ट्रेशन जिस तरह से बढ़ रहा है, स्टार्टअप कल्चर जो कि जिस तरीके से बढ़ रहा है, तो ऐसे में ये समझना काफ़ी ज़रूरी है कि कौन सा आ, आ, आसान तरीका है या फिर किस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा अपना टैक्स बचा सकते हैं और कहाँ अपने पैसे भी आप बचा सकते हैं। आ, क्योंकि काफ़ी सारे पैसे लगते हैं एक नया व्यवसाय शुरू करने में, तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कैसे बचाए जाएं इसमें हम आपकी मदद करेंगे। और ना कि सिर्फ हम, हमारे साथ एक्सपर्ट भी शामिल होंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जाने माने सीए और Tax Expert Sunil Garg ji. Sunil ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो आज का जो टॉपिक की हम बात कर रहे हैं LLP यानी कि Limited Liability Partnership. अब देश में काफ़ी तरीके से अपनी कंपनी रजिस्टर रजिस्टर करवा सकते हैं, लेकिन LLP बनाने का क्या फ़ायदा है, ये कैसे बन सकता है और पार्टनरशिप फर्म और LLP यानी कि लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, इन दोनों में फ़र्क क्या है, ये हमारे दर्शकों को समझाइए।
देखिए पूजा जी, आपने बड़ा ही रेलिवेंट टॉपिक आज लिया है इसमें, आज के शो में Tax Mantra में, क्योंकि जो हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं उनको चूज करने में मुश्किल होती है कि हमें कौन से फॉर्म में बिजनेस करना है।
हम्म।
हिंदुस्तान में देखा होगा आपने, या तो प्रोप्राइटरशिप फॉर्म होती है जो सिंगल प्रोप्राइटर वाली होती है, या पार्टनरशिप फर्म हुआ करती थी, या प्राइवेट लिमिटेड कंपनियाँ हुआ करती थी।
जी।
आपको पता होगा Partnership Act है 1932 का, बहुत पुराना एक्ट है, और कंपनीज एक्ट है 1956 का, जो बाद में अमेंडमेंट हुआ 2013 में।
हम्म।
तो कुछ कमियाँ थी पार्टनरशिप में, तो सरकार एक नया कंसेप्ट लेके आई LLP का।
हम्म।
2008 में ये एक्ट आया, LLP act, limited liability partnership act 2008, और इसमें आप एक उसमें आप एक LLP बना सकते हैं और उस LLP में आपको दोनों बेनिफिट मिलते हैं, यानी आपको पार्टनरशिप फर्म की तरह उस पर टैक्सेशन है, पार्टनरशिप फर्म की तरह आपको लिबर्टी मिलती है काम करने की, और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या लिमिटेड कंपनी है जिनको हम लिमिटेड लायबिलिटी बात करते हैं, वो भी आपको बेनिफिट मिलता है। नया कंसेप्ट है, 10 12 15 साल पहले आया है, लेकिन अब बड़ी तेजी से ग्रो कर रहा है। तो LLP बनाना, उसको चलाना, उसको, उसको, उसके थ्रू बिजनेस करना, ये बड़ा आसान काम हो गया है।
बिल्कुल। आ, सुनील जी, फिर आपसे ये भी समझना चाहेंगे, देखिए जैसे नाम है इसके लिमिटेड लायबिलिटी लिखा हुआ है, तो क्या लिटरली ऐसा ही है सही मायने में? क्या अगर इसके ज़रिए हम पार्टनरशिप की शुरुआत करते हैं तो उसमें पार्टनर के ऊपर जितनी भी लायबिलिटी होती है क्या वो सीमित होती हैं?
बिल्कुल, इसका, इसका पर्पज ही लिमिटेड, इसके नाम में ही लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म है। देखिए हमारे यहाँ पर जो Partnership Act था 1932, 1932 से Partnership Act के थ्रू हम पार्टनरशिप फर्म बनाया करते थे।
हम्म।
आपने बहुत पुरानी पुरानी फर्में देखी होंगी हिंदुस्तान में, अगर आप चावड़ी बाजार या दूसरे किसी पुराने शहर में जाओगे तो पुरानी पार्टनरशिप फर्में चल रही हैं। लेकिन उनमें दिक्कत ये थी कि वो सारी की सारी पार्टनरशिप को अनलिमिटेड लायबिलिटी देती है पार्टनर को, जितने भी उनके पार्टनर हैं उनके ऊपर कोई भी लायबिलिटी उनकी पर्सनल असेट तक भी जा सकती है। लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में ये सरकार ने बेनिफिट दिया कि ये बॉडी कॉर्पोरेट है, इसका एक अलग एग्जिस्टेंस है पार्टनर्स के अलावा, और बाकायदा एमसीए इसको, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है, वो इसको मॉनिटर करती है, रजिस्टर्ड करती है, और इसमें पार्टनर्स की जो लायबिलिटी है वो टू द एक्सटेंट, मतलब जितना आपका पार्टनरशिप में शेयर है, जितना पार्टनरशिप में आपकी कैपिटल है, वहीं तक आपकी लायबिलिटी लिमिट होगी।
हम्म।
जिस तरह से पूजा आपने देखा होगा, जब हम कंपनी की बात करते हैं तो शेयर होल्डर की लायबिलिटी उसकी शेयर होल्डिंग तक ही होती है, जितना उसने पैसा लगा रखा है उससे फालतू लायबिलिटी नहीं होती है। लिमिटेड लायबिलिटी फर्म में भी, LLP में भी आपकी लायबिलिटी आपकी कैपिटल तक ही सीमित कर दी गई है। ये बहुत बड़ा बेनिफिट दिया सरकार ने, बहुत बड़ा बेनिफिट।
हम्म।
हम्म, बिल्कुल। तो LLP में कम से कम दो पार्टनर का होना ज़रूरी है और ज़्यादा से ज़्यादा कितने भी पार्टनर हो सकते हैं, यानी आप 50 से भी ज़्यादा पार्टनर फर्म बना सकते हैं। तो ये कुछ फ़ायदे हैं LLP के।
और LLP एग्रीमेंट पार्टनरशिप डीड की ही तरह होता है, जिसमें पार्टनर की कैपिटल और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बतानी पड़ती है। तो इन सब बातों का ध्यान रखिए, छोटी छोटी चीज़ें हैं, जब भी आप LLP बनाने जाएं तो इन सब बातों का ध्यान रखिए। और बाकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो www.mca.gov.in यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर आपको सारे तरीके के डॉक्यूमेंट्स और फॉर्म भी मिल जाएंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं इसकी भी जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। अब आपसे ये समझना चाहेंगे, कुछ तरीके तो आपने बताए, लेकिन LLP अब शुरू कैसे करें, इसमें रजिस्ट्रेशन किस तरीके से कर सकते हैं, और इसके साथ ये भी समझना चाहेंगे कि रजिस्ट्रेशन के लिए जो फीस है वो भी कैसी होती है इसमें।
बड़ा आसान तरीका है, बड़ा ही आसान तरीका है। सरकार ने बड़ी सारी सहूलियतें दी हैं और फीस बहुत कम रखी है इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए। सरकार इसको प्रोत्साहित करना चाहती है कि जो हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं, जो नए नए स्टार्टअप लेके आ रहे हैं, वो LLP को इनकॉर्पोरेट करें। आपको ministry of corporate affairs MCA की वेबसाइट पर जाना है और आप वहां पर ऑनलाइन प्रोसेस है वहां पे रजिस्ट्रेशन करवाने का। सबसे पहले आपको नाम की अप्रूवल लेनी होती है। देखिए, पार्टनरशिप फर्म में आप नाम रख सकते हैं जब तक वो किसी का वायलेशन ना हो, पर एमसीए में आपको पहले LLP की नई फर्म का नाम की अप्रूवल पहले लेनी पड़ती है। जैसे ही आप अप्रूवल ले लेते हैं, आपको एक सिंगल फॉर्म दे दिया फिलिप नाम से, आप उस सिंगल फॉर्म को फिलअप कर दीजिए, आपका इनकॉर्पोरेशन हो जाता है।
ओके।
लेकिन इनकॉर्पोरेशन के बाद में सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो लोग गलती कर जाते हैं, आपको एक LLP एग्रीमेंट, जिसको हम पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी कहते हैं, उस पार्टनरशिप एग्रीमेंट को बनाना चाहिए। उसको अच्छी तरह समझना चाहिए कि पार्टनर्स की क्या क्या लायबिलिटी है, पार्टनर्स की क्या कैपिटल है, क्या कैपिटल कंट्रीब्यूशन होगा, क्या पार्टनर्स का शेयर होगा प्रॉफिट का, और एग्जिट रूट क्या होगा, आप कैसे उसको निकल सकते हैं, वो सारे आपको LLP एग्रीमेंट में बताने पड़ते हैं। उस LLP एग्रीमेंट को भी आपको अपलोड करना पड़ता है एमसीए की वेबसाइट पर। और पूजा, इस सारे प्रोसेस में सरकार ने फीस बहुत कम रखी है। सबसे अच्छी बात यही है LLP की, केवल पांच हजार रुपए से भी कम अमाउंट में, मैंने पांच हजार एक राउंड फिगर दे दी, पांच हजार रुपए तक में आप पूरा registration process, fees, stamp duty सब पे कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, तो ये है इसका देखिए फ़ायदा। रजिस्ट्रेशन फीस भी बहुत मामूली होती है, इस वजह से हम आपको बार बार कह भी रहे थे कि अगर आप आ, छोटे आ, एक ज़ीरो लेवल से आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, स्टेज ज़ीरो पर हैं आप और वहाँ से आप शुरुआत कर रहे हैं, तो ये भी एक तरीका है जहाँ से आप अपने व्यवसाय की शुरुआत कर सकते हैं। इसकी रजिस्ट्रेशन फीस भी आ, कम होती है और बाकी सारे फ़ायदे भी अभी आपको आ, सुधीर जी बता रहे थे। आ, इसके अलावा सर ये भी आपसे समझना चाहेंगे कि LLP में टैक्स के बचत के क्या नियम हैं, क्योंकि एंड ऑफ द डे तो हम यहाँ पर लोगों की मदद कर रहे हैं कि कैसे वो ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स बचा पाएँ या टैक्स की प्लानिंग किस तरह से उनकी बेहतर हो सकती है। तो क्योंकि अब यहाँ पर कंपनी की बात हो, हो रही है, पार्टनरशिप फर्म की बात हो रही है, तो यहाँ पर आ, वो किस तरीके से टैक्स बचा सकते हैं या फिर वहाँ पर किस तरह से प्रॉपर प्लानिंग कर सकते हैं?
देखिए, सरकार ने कहा है कि LLP का स्टेटस वही होगा टैक्स के मामलों में जो पार्टनरशिप फर्म का होता है। आपको पता होगा जब हम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की बात करते हैं या जॉइंट स्टॉक कंपनी की बात करते हैं, वहां पर कंपनी को अपनी इनकम पर टैक्स देना होता है। उसके बाद में जब आप उस डिविडेंड को लेते हैं, जब शेयर होल्डर को आप डिविडेंड देते हैं तो शेयर होल्डर को उस डिविडेंड पर भी टैक्स देना होता है।
हम्म।
एक तरह से डबल टैक्सेशन हो जाता है। पहले कंपनी अपनी आय पर टैक्स देती है प्राइवेट कंपनी में या लिमिटेड कंपनी में, और उसके बाद में शेयर होल्डर को अपने डिविडेंड पर टैक्स देना होता है।
अच्छा।
ये नियमों में परिवर्तन है। पहले कभी शेयर होल्डर्स को टैक्स नहीं देना होता था 10 लाख तक के डिविडेंड पे, जो कि अब सरकार ने चेंज कर दिया। लेकिन LLP में बड़ा फायदा दिया सरकार ने। सरकार ने कहा कि आप टैक्स दे दीजिए, टैक्स देने के बाद में जो पैसा आपको बचेगा, जो प्रॉफिट आएगा, जो शेयर ऑफ प्रॉफिट आएगा, उस पर कोई टैक्स नहीं है, जीरो टैक्स लायबिलिटी होगी।
हम्म।
हाँ, फर्म को एक बार टैक्स देना है 30% की दर से, और आप पार्टनर्स को सैलरी दे सकते हैं, रेमुनरेशन दे सकते हैं, आप पार्टनर्स को इंटरेस्ट दे सकते हैं उसकी कैपिटल पर। लेकिन उसका भी एक नियम सरकार ने दे दिया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है। धारा 40 ए में कहा है सरकार ने कि आप जो रेमुनरेशन देंगे उसकी एक लिमिट है। पहले 3 लाख रुपए पर आप 90% तक रेमुनरेशन दे सकते हैं, अगले 3 लाख यानी उसके बाद आप 60% तक रेमुनरेशन दे सकते हैं, बाकी पर आपको मैंडेटरी टैक्स देना पड़ेगा।
और ये जो नया टैक्स स्लैब है ये क्या LLP पर भी लागू होता है? क्योंकि इंडिविजुअल और एचयूएफ पर तो हम बताते ही हैं कि कुछ भी नया स्लैब आया तो वो लागू हो जाएगा तुरंत ही, लेकिन क्या वो LLP पर भी लागू होता है?
ये लेके बड़ा कंफ्यूजन है सर लोगों को।
जी।
देखिए, सरकार ने दो नए स्लैब दिए हैं। एक तो धारा 115 BAC में दिया था, जिसमें हम इंडिविजुअल की बात करते हैं कि इंडिविजुअल को नए स्लैब में जाने, जाना जा सकता है वो, और वहां पर सरकार ने कहा था कि 7 लाख रुपए तक की इनकम पर हम कोई भी टैक्स आपसे चार्ज नहीं करेंगे, जो अभी रिसेंट बजट में हमारे पास में आया है, जो माननीय वित्त मंत्री जी ने दिया है। इसके अलावा जो कंपनी है, कंपनी एसएससी केस की बात कर रहा हूं, कंपनी एसएससी केस में भी आप सरकार ने आपको दो स्लैब दिए हैं नए। एक स्लैब तो कहा कि आप चले जाइए 22% के स्लैब में, कंपनी कोई भी कंपनी जा सकती है, हम आपको बाकी को बेनिफिट नहीं देंगे, लेकिन 22% पे आप जा सकते हैं। अगर आप आ, कोई भी कंपनी चूज कर सकती है उसको 22% प्लस 10% सरचार्ज और सेस लगा दीजिए।
हम्म।
लेकिन ये नियम LLP पर लागू नहीं है। LLP और पार्टनरशिप फर्म के लिए जैसे मैंने बताया, नियम क्या है कि आपकी जो इनकम आएगी पार्टनर को सैलरी देने के बाद, पार्टनर को ब्याज देने के बाद में, उस पर आपको फ्लैट 30% का टैक्स देना है, 30% प्लस 12% का सरचार्ज और 4% का सेस, ये आप दे दीजिए। आप नए स्लैब में नहीं जा सकते हैं। नए स्लैब इसका मतलब ये हुआ या तो इंडिविजुअल के लिए है या एचयूएफ के लिए है या कंपनी के लिए है, LLP के लिए नहीं है।
अब, अब आपसे समझना चाहेंगे कि अब जिस तरह से हम शो की शुरुआत में भी बात कर रहे थे कि अब भारत जो है उसमें स्टार्टअप कल्चर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब अपना व्यवसाय शुरू करना चाह रहे हैं। ऐसे लोगों को आप क्या सलाह देंगे? आ, उनके लिए अगर वो LLP के ज़रिए भी अपने कंपनी शुरू करते हैं और उनको स्टार्टअप का भी फ़ायदा मिल रहा है, तो क्या ये डबल एडवांटेज नहीं होगा उनके लिए? किस तरीके से वो स्टार्टअप और LLP दोनों का फ़ायदा ले सकते हैं?
बिल्कुल मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। सरकार ने ये बड़ा अच्छा कदम उठाया है, जो तीन साल का टैक्स हॉलीडे है वो सरकार ने LLP को भी एक्सटेंड कर दिया है। पार्टनरशिप फर्म को बेनिफिट नहीं मिलता। अगर आप सिंपल पार्टनरशिप फर्म बना रहे हैं तो तीन साल का टैक्स हॉलीडे जो आपको मिलता है एटीआईएसी में, वो आपको नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और LLP में आपको बेनिफिट मिलता है, यानी किसी भी दस साल में से तीन साल आप चुन लीजिए और टैक्स जीरो होगा, जो हमने पिछले शो में बताया था और लोगों ने उसको बड़ा हमें सहयोग दिया, बड़ा आपको धन्यवाद भी दिया है कि हमने बड़े कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश की थी।
हम्म। जी जी।
तो सरकार ने ये एटीआईसी बेनिफिट दिया है। बाकी जो बेनिफिट भी होते हैं पूजा, खाली टैक्स का बेनिफिट नहीं है। स्टार्टअप तो मोदी सरकार का, माननीय प्रधानमंत्री जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है और उसमें इतने सारे बेनिफिट दिए सरकार ने, सीड कैपिटल दी है सरकार ने, आपको ग्रांट्स दिए हैं सरकार ने, आपको इंक्यूबेटर का फायदा दिया है सरकार ने, अपने पेटेंट कॉपीराइट पे जा सकते हैं, अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं, उसकी सब्सिडी आपको देते हैं।
हम्म।
तो स्टार्टअप इंडिया का बेनिफिट LLP को पूरा मिलता है, उसमें कहीं भी कोई कमी नहीं है।
ओके सुनील जी, हम कहीं पढ़ रहे थे कि LLP में क्या LLP को क्या धारा 115 बीएबी का फायदा मिलता है? आ, सरकार ने कहा है कि नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट 15 परसेंट के टैक्स स्लैब का फायदा ले सकती है, नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। ये क्या नियम LLP पर भी लागू होंगे?
नहीं होता, नहीं होता। देखिए उसका कारण है, मैंने आपको बताया था कि सरकार ने एक धारा दी है 115 बीएबी। जो भी दर्शक हमारा ये शो सुन रहे हैं, अगर आप एक कंपनी बनाते हैं डोमेस्टिक कंपनी, तो आप 15% का मैन्युफैक्चरिंग, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, उसमें कोई नया प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो 15% का स्लैब आप फायदा ले सकते हैं और धारा 115 बी ए बी। लेकिन उसमें कंडीशन है कि आपकी कंपनी इकतीस एक अक्टूबर 2019 से लेकर 31 मार्च 24 तक उसमें इनकॉर्पोरेशन होनी चाहिए, उसमें मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए। सरकार ने उसको लोअर टैक्स का बेनिफिट इसलिए दिया कि आप एक बार बेनिफिट टैक्स दे दीजिए, चूंकि आपका डिविडेंड फिर दोबारा टैक्सेबल होता है, जो आपको डिविडेंड मिलेगा, जो कंपनी से आपको आय आएगी शेयर होल्डर के हाथ में, वो आपको दोबारा टैक्स देना होता है।
हम्म।
LLP में ऐसा नहीं होता है। तो सरकार ने कहा कि आप एक बार टैक्स दे दीजिए तीस परसेंट, उसके बाद जो भी आप इनकम निकालेंगे, जो भी आप प्रॉफिट निकालेंगे पार्टनर्स, उस पर हम आपसे कोई टैक्स चार्ज नहीं कर रहे।
राइट। सुनील जी, अक्सर हम देखते हैं कि कुछ कंपनियां डिविडेंड भी देती हैं, एमएसएमईज तो नहीं देती लेकिन कुछ कंपनियां डिविडेंड देती हैं, अपना प्रॉफिट शेयर करने के लिए भी अलग अलग स्टेप्स उठाती हैं। LLP के केस में भी क्या ये चीज़ें लागू हैं? क्या वो भी डिविडेंड दे सकती हैं और फिर उन पर, उन डिविडेंड पर क्या वो टैक्स से रिलेटेड जो एग्जेम्पशन है, जो छूट है, उसका फ़ायदा उठा सकती हैं?
नहीं, LLP डिविडेंड नहीं देती है। LLP डिविडेंड के रूप में शेयर प्रॉफिट देती है।
हम्म।
जो प्रॉफिट आया पार्टनर्स को, देखिए आप शेयर होल्डर्स जो होते हैं वो आप कोई भी शेयर होल्डर्स चेंज हो जाते हैं, लेकिन पार्टनर्स LLP में आपको जो पार्टनर्स डिसाइडेड है, जो आपके पार्टनर है, उनको आप चेंज तो कर सकते हो, लेकिन उनका नंबर कम होता है जनरली, दस, पांच, बीस, पच्चीस, कोई लिमिट नहीं है कितने ही पार्टनर्स हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन फिर भी हमने देखा है पार्टनरशिप फर्म में दो, तीन, चार नॉर्मली पार्टनर्स होते हैं, ऐसी LLP में भी पार्टनर्स होते हैं। तो उन पार्टनर्स को जो शेयर आएगा, जो प्रॉफिट का शेयर आएगा, उस पर कोई टैक्स नहीं।
हम्म तो इस बात का ध्यान रखिए कि LLP जो है वो डिविडेंड नहीं दे सकती, ये सिर्फ कंपनियां दे सकती हैं और शेयर होल्डर्स को उस पर टैक्स भी देना पड़ता है, यानी इससे जुड़ा फ़ायदा उनको यहाँ पर नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए LLP के से जुड़े हमने हर फैक्टर को यहाँ पर समझने की कोशिश की, उसे कवर करने की कोशिश की, लेकिन अगर ऐसे में आपके भी कुछ सवाल हैं तो वो आप हमसे पूछिए। सवाल पूछने का तरीका हमने आपको बता ही दिया है और उसके ज़रिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और इस बीच हमें कुछ दर्शकों के सवाल भी आ रहे हैं। महाराष्ट्र से नवल किसजोरे जी का सवाल आया है और इनका कहना है कि एक LLP फर्म में पार्टनर हैं और उन्हें सात लाख का ब्याज और बारह लाख की सैलरी मिलती है, साथ ही साथ उन्हें पाँच लाख का शेयर प्रॉफिट भी होता है। तो ये जानना चाह रहे हैं कि इनकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बन रही है। आ, सुनील जी, आप नवल जी को क्या सजेस्ट करेंगे? ये ऑलरेडी इनका LLP फर्म चालू है, आ, लेकिन टैक्स से जुड़ा कुछ सवाल है इनका, तो इनको क्या सजेस्ट करेंगे आप?
बड़ा अच्छा सवाल पूछा नवल जी आपने। देखिए, जैसे मैंने बताया था, जो आपको सैलरी मिलेगी और जो आपको ब्याज मिलेगा वो तो आपको टैक्सेबल होगा, और जो आपको प्रॉफिट आएगा, शेयर आएगा, शेयर प्रॉफिट आएगा, वो धारा दो टेन टू ए में बिल्कुल एग्जेम्प्ट है। लेकिन इसमें एक और यूनिक फीचर होता है, जो आपको सैलरी और ब्याज भी मिलता है, तो सैलरी आपकी सैलरी हेड में टैक्सेबल नहीं होती है, ब्याज आपका अदर सोर्स में नहीं जाता है, बल्कि दोनों के दोनों आपके इनकम फ्रॉम बिजनेस माने जाते हैं। आप बिजनेस एंड प्रॉफिट में जाके पीजीबीपी के हेड में उसको चार्ज करते हैं। इसका फायदा क्या होता है, पीजीबीपी में अगर आप कोई भी इनकम चार्ज कर रहे हैं तो अगर आपको उसको कमाने में कोई खर्चा करना पड़ रहा है, मान लीजिए आपका ड्राइवर है, आपकी कार है और आप उसे ट्रेवल करते हैं, तो आप उसका खर्चा भी क्लेम कर सकते हैं, तो आप उसका डिडक्शन ले सकते हैं। यही पीजीबीपी में जाने का फायदा है। सरकार ने बेनिफिट दिया है कि आपको चाहे सैलरी मिले चाहे ब्याज मिले, वो आपकी पीजीबीपी की इनकम मानी जाएगी, धारा अट्ठाईस में जाके टैक्सेबल होती है, और जो आपको प्रॉफिट आया, शेयर प्रॉफिट आया, उस पर कोई टैक्स नहीं है।
ठीक है, चलिए अब अगला सवाल पूछा है दिल्ली से मनीष शर्मा ने। आ, ये एक नई कंपनी बनाना चाहते हैं और अब ये जानना चाह रहे हैं कि ये LLP के थ्रू इसको रजिस्टर करें या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के थ्रू रजिस्टर करें। सुनील जी, हमने वैसे काफ़ी सारी डिस्कशन किए LLP को लेकर, आ, लेकिन इनको आप क्या सजेस्ट करेंगे कि अभी अगर, क्योंकि ये नया नया वेंचर, नए व्यवसाय नए व्यवसाय शुरू करना चाह रहे हैं, तो LLP इनके लिए बेटर होगा?
देखिए मनीष जी, अगर आप एक यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं और आपको लगता है कि मुझे दो साल, चार साल, पांच साल बाद पब्लिक में जाकर आईपीओ के जरिए या तो अपनी इक्विटी को बेचना है, एक बात, या आजकल एफडीआई आ रही है, प्राइवेट इक्विटी आ रही है, जहां पे एक कंपनी, एक एंटरप्रेन्योर, एक स्टार्टअप अपने कुछ शेयर्स दे देता है प्राइवेट इक्विटी को, वेंचर कैपिटल फंड्स को, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स को। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मुझे मार्केट से पैसा उठाकर व्यापार करना है आज या दो साल बाद या चार साल बाद, तो फिर आपको कंपनीज एक्ट में जाना चाहिए। वहां पर आप एक कंपनी को रजिस्टर्ड करवा लीजिए, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी आप बना लीजिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, मेरे को पैसा अपनी कैपिटल से ही लगाना है या मुझे बैंक से डेट लेना है या अपने दोस्तों से कुछ उधार लेके मैं काम चला लूंगा, तो फिर आपके लिए सबसे जो मुफीद है, जो सबसे बढ़िया है, वो आजकल लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का कंसेप्ट है। नया कंसेप्ट है, नया है और पूरी दुनिया में चलता है।
बिल्कुल, तो आज का जो डिस्कशन है उसको हम थोड़ा समअप करने की कोशिश करेंगे। जो अहम बातें आपको पता होनी चाहिए उसमें ये कि कंपनी के रजिस्ट्रेशन की ये प्रक्रिया बहुत ही आसान होती है और इसमें खर्च यानी कि रजिस्ट्रेशन फीस भी बहुत कम होता है, तो ये एक अहम फ़ायदा था इसका। इसके अलावा कंपनी के रजिस्ट्रेशन के अग्रीमेंट के हिसाब से हर पार्टनर की जिम्मेदारी सीमित होती है, तो ये बात ध्यान रखिए, जो भी आप पार्टनरशिप डीड, पार्टनरशिप अग्रीमेंट बना रहे हैं उसमें क्या-क्या आपको जिम्मेदारियां डालनी है उसका ठीक तरीके से एंट्री ज़रूर करें और क्या-क्या बात आप डाल रहे हैं उसका भी आप ख्याल रखें। इसके अलावा जिस तरह से स्टार्टअप कल्चर बन रहा बढ़ रहा है और अगर आप स्टार्टअप कंपनी हैं तो आपके लिए ये भी बेटर है कि आप LLP के ज़रिए भी शुरुआत कर सकते हैं, उसके ज़रिए अपनी कंपनी शुरू कीजिए। ऐसे में आपको दोनों फ़ायदे मिलेंगे, एक तो LLP का भी फ़ायदा मिलेगा और उसी के साथ ही साथ सारे फ़ायदे तो नहीं मिलेंगे जो कि हमने डिस्कशन किए थे इसके पहले, लेकिन जैसा कि सुनील जी हम सुनील जी हमें बता रहे थे कि इसमें जो टैक्स हॉलीडे है जो स्टार्टअप को मिलता है उसका भी फ़ायदा यहाँ पर आपको मिल सकता है। तो ये कुछ फ़ायदों की हमने बात की और हमारे कुछ दर्शकों के सवाल को भी आज हमने एड्रेस किया, लेकिन इसके अलावा भी कुछ सवाल हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं या फिर अपने सवाल को हमें मेल कीजिए। चलिए इसी नोट के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।